हमेशा की तरह मेरे ब्लॉग की शुरुआत हो रही है मेरी प्यारी किचन से, जहां मैं बना रही हूं छोले और उसे मैंने कुकर में उबलने रखे हैं। और फिर मैंने ले लिया था एक गिलास पानी का। और यहाँ बच्चे जा रहे हैं स्कूल, आज दोनों का ही पेपर है तो दोनों निकल रहे हैं। और यहाँ फिर मैंने पौधों में पानी वगैरह डालने लगी। इन दिनों धूप बहुत आ जा रही है तो फिर पौधों में डालना ही पड़ रहा है। कभी-कभी हो जाती है बरसात अचानक से, लेकिन यह है कि इधर धूप आ जाती है ना लौटते समय वाली, तो दोपहर से और फिर रात शाम तक रहती ही है, तो पौधे वगैरह सब सूख जाते हैं। और इस वाले जो पॉट में ना, ये जो वो डक वाला है, उसमें जो पौधे हैं ना वो मेरे सूख रहे हैं। देखती हूँ किसी दिन लेकर आऊँगी। चलिए ये तो हो गया। और फिर यहाँ ये छोले उबल चुके हैं और मैंने ले लिया है साफ़ी का एक गिलास।
स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे जिसका नाम है I am Poornima. कैसे हैं आप सब? और मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आज है हमारा Keto diet का डे थ्री। वैसे तो मैंने छोले बना लिए हैं, लेकिन छोले मुझे खाने नहीं हैं और अभी मैंने सोचा नहीं है कि अपने लिए क्या बनाऊंगी। देखा जाए तो करेला भी रखा है और लौकी भी रखी है, तो कुछ ऐसी बना लूँगी सब्जी जैसा। और नाश्ते में तो खैर ऑप्शन है हमारे पास, एक फल रखा है और अंडे तो खैर हैं अभी। और आज बच्चों का है लास्ट एग्ज़ाम, जल्दी ही आ जाएंगे आज, फिर तो चलो उनकी टाइमिंग रहेगी वही डेढ़ दो बजे वाली, तब मुझे थोड़ा ज़्यादा टाइम मिलेगा। मैंने कहा आप लोगों से बात कर लूँ, कल भी ढंग से बात नहीं हो पाई थी, रात में भी काफ़ी लेट हो गया था, तो मैंने सोचा आज शुरू में तो कम से कम बोल लूँ, बाकी आगे का देखा जाएगा कि क्या होता है। <laughs> तो चलिए अभी मॉर्निंग ड्रिंक्स मेरे चालू हैं, अभी तो बस ये साफ़ी वाला ग्लास हुआ है, तो अभी नींबू पानी वगैरह रह गया है तो वो सब अभी पीऊँगी।
तो आज मैंने बनाए हैं छोले, चावल और रोटी इन सब के लिए। और फिर मैंने ये नींबू पानी ले लिया और मैं आ गई थी बाहर। फिर आज सोचा था मैंने कि है ना आज बैठ कर करने वाली खूब सारी एक्सरसाइजेस करूँगी, तो वही मैं बैठ गई हूँ। इसमें कुछ थोड़ा सा योगा भी होगा, बाकी वो स्ट्रेचिंग टाइप का वो भी कर लूँगी, और बाकी जो भी मुझे याद आएगा वो मैं एक्सरसाइज कर लूँगी। इस टाइम तक क्या होता है ना कि बच्चे आ जाते हैं और वो बाहर टीवी लगा लेते हैं, तब मेरे को फिर अपना है ना अलग बैठ कर के या तो मैं बच्चों का मोबाइल लूँ और फिर वो लगाऊँ और फिर उसको देख के एक्सरसाइज करूँ, और नहीं तो मैं अपने मन से करना चालू कर देती हूँ। अब इतना कर लिया है तो थोड़ा बहुत तो याद आ ही जाता है कि ये वाली कर लेते हैं, ये वाली कर लेते हैं। और योगा करे हुए तो मेरे को काफ़ी दिन हो गए थे, तो इसलिए मैं और आज हो रही थी कि आज योगा ज़रूर कर लेते हैं, थोड़ा अनुलोम विलोम, कपालभाति, यही सब करने का मन था आज। तो फिर थोड़ी देर मैंने बैठ के यही सारे अभ्यास करे। वैसे अगर हम ये सोच लें ना कि पांच अभ्यास हम खड़े होके करेंगे, पांच बैठ के करेंगे, पांच लेट के करेंगे, तो यार वो भी बहुत है। अगर आप लोगों से एक्सरसाइज नहीं हो रही है तो ऐसा भी आप फॉलो कर सकते हैं कि बस ये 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 इतना करेंगे। जब ऐसा टारगेट सोच लो ना तो फिर वो भी हो जाता है, फिर आलस नहीं लगता है। जैसे आज मैंने सोच लिया कि बस बैठ के करना है तो वही करना ही है।
तो देखिए कर लिया मैंने फिर सारी एक्सरसाइज जो भी मेरे को याद थी वो कर ली। फिर बारह तो खैर नहीं बजे थे, लेकिन मुझे लग रही थी भूख, तो फिर मैंने दो बॉयल एग ये ले लिए। देखिए सुबह बारिश को याद कर रही थी कि बारिश नहीं हो रही है, तो देखिए बारिश भी हो गई आज। अचानक से बादल आ गए, बरस गए और चले गए। और यहाँ जब मेरे को कुछ समझ में नहीं आता ना, मैं थोड़ा सा अचार ऐसे ही चाट लेती हूँ। उसमें छोटे छोटे टुकड़े हैं ना, एक ले लो और आधे घंटा मतलब पास हो जाता है उसको धीरे धीरे आराम से खाते हुए। फिर लंच में तो खैर टाइम था, लेकिन फिर ऐसा लग रहा था कि कुछ खा लें, तो फिर मैंने सोचा लाओ एक अमरूद खा लेते हैं। और देखिए अमरूद कितना अच्छा निकला है, अंदर से लाल वाला, और खाने में भी पता है बहुत अच्छा था, एकदम सॉफ्ट और मीठा। चलिए फिर बजने वाले थे दो, तो फिर मैं आ गई हूँ किचन में। मैंने लौकी, टमाटर और लहसुन ये ले लिया है, तो मैं बना रही हूँ इसका सूप। तो कुकर में मैंने पहले पानी डाला, थोड़ा यही तीनों चीज़ें डाल दी, लहसुन, टमाटर और वो घिया, उसके अलावा नमक, मिर्ची और हल्दी पाउडर। बस ये डाल के कुकर में दो सीटी लगा लेनी है। इतना बढ़िया सूप तैयार होता है ना, मैं क्या ही बताऊँ। मैंने फ़र्स्ट टाइम ये ट्राई किया है, लेकिन अच्छा बहुत बना था, इसीलिए आप लोगों से कह रही हूँ कि कभी मतलब आपका मन करे कोई सूप का, तो घिए का सूप एक बार ज़रूर ट्राई करिए। इसी के साथ ही फिर मेरा कुछ खाने का आज मन कर रहा था, तो मैंने ये ले लिया है पीनट बटर एक चम्मच में। पीनट बटर तो पता है ऐसा है कि मैं ऐसे ही मतलब खा सकती हूँ, उसके लिए मुझे कोई ब्रेड व्रेड की ज़रूरत नहीं है। और ब्रेड तो खैर हमें देखनी तक नहीं है। तो चलिए हमारे ये कुकर से मैंने ये निकाल के जार में भी डाल दिया था और ये अच्छे से इसको मैश कर लिया है मिक्सी में। तो बहुत बढ़िया सा ये सूप निकल आया है, जिसे मैंने निकाल लिया है बाउल में। वैसा कुछ और बनाती हूँ ना, उसके तो बहुत ग्राहक होते हैं, लेकिन मैंने जब बच्चों को बताया कि ये घी का सूप बनाया तो भैया किसी ने भी हामी नहीं भरी, कहा कि नहीं मम्मी आप ही पी लीजिए। <laughs> फिर आज खैर सोई नहीं थी, तो मैंने सोचा ये बाउल जो मेरा तब से बना रखा था, लाओ इसको थोड़ा सा फिल करती हूँ। देखिए अभी आपको सूप का बाउल दिखाया था और देखिए मैं यहाँ पर भी इसमें बाउल ही बना रही हूँ और बिल्कुल वैसा ही है, उतना ही बड़ा। और हाँ पता है ये बाउल है ना, जब भी वासु आया था ना राखी पे, तब वो मेरे लिए स्पेशली लेकर आया था कि दीदी आप ये सब बनाती रहती हो अपने लिए अलग सी डिशेस, तो इसमें रख के खाना। तो भाई मैं उसका पूरा भरपूर यूज़ कर रही हूँ। और देखिए ये डिज़ाइन पूरी बन गई है और इस बाउल में रखी हुई है मैगी कह लो या नूडल्स कह लो, वो रखे हुए हैं। बाकी डिज़ाइनिंग तो हो गई है, वही पेन वर्क तो पूरा खैर बाकी है, वो फिर करूँगी अभी इसके बाद, मतलब नेक्स्ट फुर्सत में <laughs> जब कभी मुझे मिलेगी। और फिर ये शाम का टाइम हो गया है और मैं जा रही हूँ वॉक पे। छः बज रहे हैं, मौसम सही था, दोपहर में तो बरसात हुई थी लेकिन वैसे सही था, वॉक करने लायक था। सुबह सुबह तो यार बहुत धूप हो जाती है तो बिल्कुल मन नहीं करता है, उससे अच्छा तो ये शाम का ही टाइम है।
तो यहाँ मैंने जो वही जो हमारी रोड है वो पूरी आधी कवर करी, मुझे पूरा आइडिया है, चाहे मैं घड़ी पहनूँ चाहे नहीं पहनूँ, तो मेरे होंगे यहाँ पे पूरे तीन हज़ार स्टेप्स। वैसे सोच तो रही थी कि आज ज़्यादा स्टेप्स कर लूँ, पर लेकिन मैं घर से थोड़ा मतलब मुझे उसके लिए थोड़ा जल्दी निकलना चाहिए था, क्योंकि अब देखिए साढ़े छः बज गए हैं, मैं छः बजे निकली थी, आधे घंटे में फिर इतना ही हो पाता है। तो वही है, तीन हज़ार स्टेप्स आपने देख ही लिए, ये हो गए थे। घर आई तो फिर लगा कि एकदम शरीर वो हो रहा है कि कुछ पीने का मन कर रहा है, तो वो मैंने ना लस्सी बना ली थी, लस्सी मैंने पी। तो देखिए सुबह आधा घिया यूज़ हो गया था, अब आधा घिया ये बचा हुआ है, तो मैंने इसको घिस लिया है और इसे मैंने निकाल लिया है बाउल में। तो ये पूरा नहीं लिया है, मैं बनाऊंगी चीला, तो चीले के हिसाब से आ, मैंने थोड़ा सा तो इसमें ले लिया है और बाकी मैं रख दूंगी उबलने के लिए। तो चलिए चीले वाले इस बैटर में हमने डाल दिया है बेसन, हरी मिर्ची, प्याज, थोड़ा नमक, थोड़ा लाल मिर्ची, थोड़ा सा जीरा डाल दिया है, थोड़ी हल्दी डाल दी है और थोड़ा पानी डाल के मतलब वही चीले जैसा जैसा घोल बनता है उस तरह का घोल इसका बना लिया है। तो आज तो मेरा भाई लौकी डे हो गया है पूरा की पूरा। सुबह भी मैंने देखिए वो लौकी का ही आ, सूप पिया था और अब ये लौकी का चीला हो रहा है। और बाकी का जो घिया पता है जो उबलने रखा है ना, मैंने अभी दिखाऊंगी आपको, तो वो पता है उसका क्या बनाऊंगी मैं, रायता। <laughs> तो चीले के साथ वो रायता भी खाऊंगी यार। आज पता नहीं क्या है, एक पूरा घिया मेरा पूरे दिन मेरा चल गया, उसने मेरा मतलब लंच भी करा दिया और डिनर भी करा दिया। तो देखिए ये हमारा चीला इतना बढ़िया सा सिक गया है। तो इस वाले घोल से है ना दो चीले बन गए थे इजीली, बड़े आराम से अच्छे से, और खा के मेरा ना पेट भी बहुत अच्छे से भर गया था।
और बाकी रही बात इन लोगों की, तो यार सुबह के छोले मेरे बचे हुए थे और इन लोगों का सभी का ही मन था कि हम छोले चावल खाएंगे या छोले रोटी खाएंगे, तो मुझे एक्स्ट्रा कुछ बनाना नहीं पड़ा, सिर्फ अपने लिए ही फिर मैंने ये बनाया, बाकी उनके लिए तो फिर मैंने रोटी वगैरह सेक दी थी। और उसके बाद मैंने ना वो घी को उबाल लिया था, फिर उसका पानी निचोड़ के फिर इसको दही में मिला दिया है, दही को भी फेंट लिया था अच्छी तरीके से। फिर वही उसमें काला नमक, जीरा और लाल मिर्च डाल दिया है, वो बन गया बढ़िया सा। तो देखिए ये हमारे दो चीले और ये रायता, ये जा रहा है डाइनिंग टेबल पर, और डाइनिंग टेबल पर रखी हुई थी ये हरी मिर्ची। <laughs>
हम्म, बहुत अच्छा वाला पेट भर गया। तो भाई इस तरीके से आज हमारा Keto diet का डे थ्री कंप्लीट हुआ। <laughs> आज मतलब घिया डे हो गया है, लौकी डे। सारे आइटम लौकी के ही थे, लेकिन पता है ऐसा अटपटा नहीं लग रहा था। सुबह का वो बिल्कुल अलग था, मतलब ऐसा लग नहीं रहा था कि आप लौकी खा रहे हो, वो बहुत बढ़िया और टेस्टी सूप था। और अभी चीला भी था, चीला वैसे भी अच्छा ही लगता है यार, बेसन का चीला जैसा भी हो उसके अंदर मटेरियल। तो घिया था वो अच्छा लग रहा था, और वो घिए का रायता बन गया तो वो भी बहुत अच्छा लग रहा था। ओवरऑल मेरे को सारे आइटम बहुत अच्छे लगे और आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं वो सूप। सूप तो मतलब बहुत ही गजब बना था।
कभी ऐसा होता है ना कि लौकी की सब्जी खाने का मन नहीं करता है, क्या बनाओ, वही लौकी की सब्जी या वो घिया चने की दाल वो टाइप का, तो कभी है ना ऐसे सूप बना सकते हैं। हेल्दी भी रहेगा काफ़ी, क्योंकि वो उबला हुआ सब कुछ है और ऐसा कुछ उसमें उसके मतलब पकाने से तो भी न्यूट्रिशन थोड़े कम हो जाते हैं, लेकिन उबालने से कम नहीं होते हैं। तो फुल न्यूट्रिशन भी मिलेगा और अच्छा वेट लॉस भी होगा। तो देखते हैं कल क्या बनेगा। कल मेरे ख्याल से करेला रखा है, करेला ठिकाने लगाना है। कल देखते हैं करेले की कोई डिश बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए tata, bye bye and thanks for watching.